सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। आपका अपना Mumbai Times.
डॉक्टर चंद्रशेखर देवपुजारी न्यूरोसर्जन हूँ। नेज़ल एनकेफेलोसील या एंटीरियर एनकेफेलोसील कहते हैं इसको, वो बीमारी लेके आया था, काफ़ी बड़ा स्वेलिंग ले आया था जिसमें ब्रेन का हिस्सा नाक के द्वारा बाहर निकल रहा था। इसमें सबसे बड़ा चैलेंज ये होता है कि इतने छोटे बच्चे में पूरा ब्रेन खोल के इंपॉर्टेंट हिस्से जो है ब्रेन के उनको वापस अंदर ब्रेन की कैविटी में लेकर तीन लेयर में रिपेयर करना पड़ता है, क्योंकि उसके सिवाय उसको ब्रीदिंग में तकलीफ़ हो सकती है, बार बार इन्फेक्शन हो सकता है और ब्रेन का डेवलपमेंट ठीक नहीं होगा। और दोनों आंखों के बीचों बीच होने की वजह से विजन का भी प्रॉब्लम था। और इतने छोटे बच्चे में ऑपरेशन करना तो ब्लड लॉस का भी बड़ा प्रॉब्लम होता है। तो हमारी क्रेनियोफेशियल टीम और एनेस्थीसिया की टीम दोनों ने अच्छी तरह से काम करके इसको संभाला है और बच्चा पंद्रह दिन में पूरी तरह से ठीक हुआ है। इसको आगे थोड़ा कॉस्मेटिक सर्जरी लगेगी जिसमें उसके आंखें जो थोड़ी नज़दीक ला सकते हैं या नेज़ल ब्रिज बना सकते हैं, ये करीब चार साल की उम्र के बाद होगा। ये समझना चाहिए कि ब्रेन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है और ब्रेन का मैक्सिमम ग्रोथ पहले साल में ही होता है।
दो सालों में।
तो अपनी सोचने की क्षमता, अपने चलने फिरने की क्षमता, आ, देखने की क्षमता, बोलने की क्षमता सब इसी पे डिपेंड करती है। तो उसको निगलेक्ट नहीं करना चाहिए, उसका इलाज कराना चाहिए।
Possible to and
Do it at some specialised centres. The second point I would like to say is कि ये जनरली एक स्पाइना बाइफिडा करके बीमारी है, स्पाइन का कुछ हिस्सा जो है जो बराबर जुड़ता नहीं है और उसकी वजह से ये स्वेलिंग्स बाहर आते हैं, ब्रेन का या स्पाइन का हिस्सा बाहर आता है।
brain और जिसमें
ये प्रिवेंटेबल डिसीज़ है। ये अगर मदर को ठीक तरह से न्यूट्रिशन मिला, स्पेशली फोलिक एसिड मिला, तो इस तरह की बीमारियां नहीं होगी। और कई कंट्रीज़ में ये मैंडेटरी है, अपने यहाँ ये अवेयरनेस नहीं है और ये सभी यंग लेडीज़ में ज़रूरी है।
मेरा नाम है सुरेश कुटा पावरा, रहना धनाजी बुद्रुक हूँ और तालुका धड़गांव, जिला नर, नर्मदा नदी काठी के रहने वाला हूँ मैं। तो मैं अपने अपने गांव में एक छोटी सी पेशी थी, वो पेशी में आशा वो कोई डॉक्टर लोग से नर्स जो थे उसने मेरे को आर एस वो धड़गांव में लेके गए। उधर से मेरे को संतोष परमार डॉक्टर, उसने वो नंदुरबार एक सर था हमारा, वो यूनिसेफ डिपार्टमेंट का, उनका नाम है गाड़कर कर सर है। वो सर ने हमको उधर नंदुरबार से उधर वो यहाँ मुंबई तक तो बेचने वो भेजने का उनका हाथ।
पहले तो पेशेंट अगर यहाँ का नहीं हो तो हम उन्हें पूरी सुविधा देते हैं कि वो हमारे अस्पताल में रह सकते हैं और जो भी आगे लगता है उनको, क्योंकि वो ऐसे हालात में आते हैं कि उनके पास नीदर पैसा रहता है, नीदर राशन कार्ड रहता है, तो हम लोग डॉक्यूमेंट्स भी नहीं मांगते हैं।
कुछ भी नहीं।
ऐसे पेशेंट्स को हम एडमिट करते हैं और फिर हम ट्रीटमेंट चालू कर देते हैं।